आज फिर हम वापस जंतर मंतर पर आ गए हैं। आज जिस कानून के खिलाफ हम इकट्ठा हुए हैं वो कानून केवल dilli sarkar की ताकत को रोकने का कानून नहीं है, वो इस बात को रोकने का भी कानून है कि केजरीवाल जी का जो मॉडल है गवर्नेंस का, वो गुजरात में आगे ना बढ़ पाए, वो उत्तराखंड में आगे ना बढ़ पाए, वो पंजाब में आगे ना बढ़ पाए, वो उत्तर प्रदेश में आगे ना बढ़ पाए। ये कानून इसलिए नहीं बना रहे कि arvind kejriwal जी के खिलाफ उनकी ताकत कम करनी है, हमारी मंत्रियों की ताकत कम करनी है। ये कानून इसलिए बना रहे हैं, आप जो ये बढ़ते चले जा रहे हो, बढ़ते चले जा रहे हो, बढ़ते चले जा रहे हो। हिमाचल प्रदेश के एक छोटे से गांव में रत्नेश भाई पहुंचे तो वहां पे Aam Aadmi Party की टोपी लगाए कार्यकर्ता पहले से खड़ा था, बोले जी हम तो बहुत दिन से इंतजार कर रहे थे कब केजरीवाल जी का आदमी आए और हम वोट लगाएं। और जाके वहां अब वोट मिलने लगा, वहां पे चुनाव जीतने लगे Aam Aadmi Party के लोग। इससे घबरा रहे हैं। ये कानून से दिल्ली की ताकत को रोकने का कानून नहीं है, ये आम आदमी की बढ़ती ताकत को और पूरे देश में आम आदमी के विश्वास को जो केजरीवाल जी के गवर्नेंस मॉडल में उनका बढ़ रहा है, केजरीवाल जी की राजनीति में उनका बढ़ रहा है, इसको रोकने का कानून है। पिछले दिनों आपने देखा होगा, आप सबसे बात करके, आप सबसे प्यार आशीर्वाद देके माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन में दिल्ली विधानसभा में ऐतिहासिक देशभक्ति बजट पास हुआ। ये कानून उस देशभक्ति बजट के खिलाफ है। भारतीय जनता पार्टी जो कानून लेके आ रही है वो देशभक्ति के खिलाफ है। ये कानून नहीं चाहता, भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहती कि दिल्ली में दो हज़ार सैंतालीस में केजरीवाल जी इस तरह से काम करते रहे करते रहे कि दो हज़ार सैंतालीस में ओलंपिक खेल करा लिए जाएं दिल्ली में। ये नहीं चाहते हैं, ये नहीं चाहते हैं कि दो हज़ार सैंतालीस में, अभी बजट में मैंने कहा कि सपना देखो दो हज़ार सैंतालीस में हम तो जिंदा भी होंगे कि क्या होंगे पता नहीं, लेकिन आज जो बच्चा पैदा हो रहा है वो पच्चीस साल बाद नौजवान बन के देश में खड़ा होगा, दिल्ली में खड़ा होगा। हमने कहा सपना देखो और उस पर काम करना शुरू करते हैं कि आज जो बच्चा एक साल का, दो साल का, तीन साल का है, पच्चीस साल बाद वो नौजवान बन के खड़ा हो दिल्ली का, दिल्ली की युवा शक्ति बन के खड़ा हो, तो उसकी इनकम सिंगापुर के में बैठे हुए उसके नौजवान की इनकम के बराबर होनी चाहिए। ये भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहती है कि आज से पच्चीस साल बाद भी सिंगापुर जैसी इनकम हमारे नौजवानों की हो। ये इसके खिलाफ कानून लेके आए। ये जो कानून लेके आए हैं, ये नहीं चाहते हैं कि हमारे बच्चे पढ़ें आगे, ये नहीं चाहते हैं कि हमारे अस्पताल ठीक से काम करें। पिछहत्तर साल में महिलाओं को अलग से मोहल्ला क्लिनिक बनाने का कहीं नहीं सोचा गया, कोई प्राइमरी हेल्थ सेंटर बनाने का नहीं सोचा गया। केजरीवाल जी सोचते हैं कि महिलाओं के लिए अलग से महल मोहल्ला क्लिनिक बनाए जाएं। ये जो कानून ला रहे हैं ये महिला मोहल्ला क्लिनिक को रुकवाने का कानून है, क्योंकि इनको पता है कि केजरीवाल जी जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। अगर केजरीवाल जी ने कहा है कि महिलाओं के लिए सौ अलग से क्लिनिक बनेंगे तो ये करके दिखाएंगे। इन्होंने कहा है कि दो हज़ार सैंतालीस में ओलंपिक दिल्ली में होंगे, तो ये करके दिखाएंगे। इन्होंने कहा है कि दो हज़ार सैंतालीस में हर एक नौजवान की आय, उसकी इनकम सिंगापुर के नौजवान के इनकम के बराबर होनी चाहिए, तो ये करके दिखाएंगे। ये कानून भारतीय जनता पार्टी इसलिए लाई है क्योंकि केजरीवाल जी फैसला लेते रहे, इनके मंत्री फैसला लेते रहे, तो निश्चित रूप से चीजें आगे बढ़ जाएंगी। इसको रोकना है, इसको ये रोकना चाहते हैं। ये नहीं चाहते कि हमारे बच्चे आगे पढ़ें, ये नहीं चाहते कि हमारे यहाँ नौजवानों को रोजगार मिले, क्योंकि बच्चे अगर पढ़ गए और नौजवानों को रोजगार मिल गया तो इनके घनचक्कर बनाने के चक्कर में कोई नहीं आएगा।